तो आप देख रहे हैं तक तक मैं आपके साथ हूं संची तो धंट ने देश भाय के लोगों को परिशार करके रखा है जी हाँ दोस्तो कश्मीर में तापमान माइनास 3 डीगरी डली में माइनास 2 डीगरी और माचल मी 0 डीगरी ऐसे में आपको रहना है साब धान और सतर और अ सबसे बड़ी प्राबलिम होती है हमारी जो रजाई है वो जल्दी से गरम नहीं होती है तो इसके लिए मैं आपको एक देशी हैक बताती हूँ जिसके लिए आप अपने हेर ड्रायर को ले लीजिए और उसको ओन करके ऐसे ब्लैंकेट के नीचे रख दो और हाँ आप इसको पूरा अंदर मत जालना बैस आपको ऐसे रखना है और बैस दो मिनिट में इसकी गरम हबास से आपका ब्लैंकेट इतना गरम हो जाएगा कि सुभा तक गर्मा हट रहेगा तो कभी-कभी मुझे लगता है विन्टर को गल्फ्रेंड ना डान रौफ है क्योंकि विन्टर अपने खुद के साथ डान रप को ले कर आता है इसलिए विन्टर में हर किसी के हेर में डान रप का प्रॉब्लिम तो हो ही जाता है पर कोई बात नहीं इसके लिए मेरे पास ए अच्छे से लगा लीजी और इसे लगा कर आधे घंटे के लिए चोड़ दीजिए और आधे घंटे बाद आप शैंपू से बालो को वाश कर लीजिए और उसके बाद देखना बालो में एक भी डानौप नहीं बचेगा तो winter में face के साथ-साथ body के skin भी तो dry हो जाती है और skin में glow ही नहीं रहता है तो body के skin को glowing और bright दिखाने के लिए आप बस ले लीजी अपने पसंद के कोई भी body lotion फिर इसमें मिला दीजी थोड़ा सा olive oil और कुछ drops foundation फिर इसको मिला के अपने पूरे body पे लगा लीजी अच्छे से फिर देखना winter में body के skin कितना glow करती है ओहो ये तो और एक common problem है winter में skin का बार बार dry हो जाना अब ठंड जो इतनी बड़ी है तो ये problem तो होना ही था जिसके लिए आप सबसे पहले तीन चमच glycerine ले लीजीए फिर इसमें मिला दीजीए तीन चमच rose water और last में दो चमच निम्बू कर रस अट करके मिला लीजीए और फिर इसे एक bottle में store करके रख दीजीए अब रात को सोने से पहले face को clean करने के बाद इस सिरम को लेकर face पर apply कर लीजीए gently massage करके और फिस हो जाएए और सुबह अटकर आप देखेंगे आपके skin कितना soft, smooth, glowing और bright हो चुका है ऐसे ही latest कब्रों के लिए देखते रहिए तब तक और वीडियो के पसंद आने पर वीडियो को like, share और subscribe करना ना भूले मैं आपके संबादाता, सेंस्टीता और साथ में cameraman कोई नहीं है